नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने अंतस्थ व्यंजन सीखे और अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं? य, र, ल, व। ये चारों व्यंजन अंतस्थ व्यंजन है जो य की लाइन में आते हैं। य की लाइन के बाद में शलगम के श की लाइन आती है और वो चारों व्यंजन ऊष्म व्यंजन है। कौन से व्यंजन ऊष्म व्यंजन है? शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स और व्यंजन ह। ये चारों व्यंजन ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। व्यंजन ह के बाद में आता है व्यंजन क्ष। व्यंजन क्ष दो व्यंजनों को मिला के बनाया जाता है। आपको मालूम है कौन से दो व्यंजन को मिला के व्यंजन क्ष बनता है? मैं आपको बताऊंगी। व्यंजन क और षटकोण का श, ये दोनों मिलके व्यंजन क्ष बनाते हैं। क्या बनाते हैं? व्यंजन क्ष। व्यंजन क्ष बनने के लिए हमको दो व्यंजनों को मिलाना पड़ता है, इसलिए इसे हम संयुक्त व्यंजन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? संयुक्त व्यंजन। और क्ष की लाइन में आने वाले चारों व्यंजन संयुक्त व्यंजन होंगे। तो चलो सीखते हैं व्यंजन क्ष।
क्ष क्ष व्यंजन क्ष। य है क्षत्रिय राजा बलवीर, राणा प्रताप थे बड़े ही महावीर। से क्षत्रिय क्ष क्ष क्ष। ये है छत्रपति शिवाजी, इसके गुण गाए बालक धीर, भारत में है ऐसे कई महावीर।
चलो अब व्यंजन क्ष से शुरू होने वाले थोड़े और शब्द देखते हैं। क्ष से क्षत्रिय, दोहराना ना भूले। क्ष से क्षत्रिय। क्ष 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 से क्षीर। क्षीर मतलब मिल्क, दूध जिसे बोलते हैं हम। क्ष से क्षूर, क्षूर मतलब रेजर। क्ष से क्षेत्र, क्षेत्र मतलब एरिया, वो कोई भी एरिया हो सकता है। और होती है क्ष से क्षमा, क्षमा मतलब किसी से माफी मांगना। Now it's writing time.
व्यंजन क्ष की राइटिंग प्रैक्टिस हम हिंदी की my skill book में करेंगे। On page number 9999 we will practice writing Vyanjan क्ष।
As we all know that on the left side corner first we will write today's date that is 8.10.20. व्यंजन क्ष लिखने के लिए पहला स्टेप है पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी रेखा, एक सीधी लाइन। पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन, फिर ये जो दूसरी लाइन है वहाँ से शुरू करके हमको एक कर्व बनाना है और वो कर्व थोड़ा सा ऊपर जाके पहली लाइन को टच करेगा। एक बार ये पहली लाइन को टच हो जाए उसके बाद में वहाँ से अंदर की तरफ से एक गोला बनाना है और वो लाइन को दूसरी लाइन से थोड़ा सा नीचे तक लेके जाना है। पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, फिर दूसरी लाइन से शुरू करके ऊपर जाते हुए एक कर्व बना के दूसरी लाइन को टच करके अंदर की तरफ से एक गोला, ये गोला बना के यहाँ से क्रॉस करके अब जो सी लिखते हो ना वो लिखना है, परंतु वो तीसरी लाइन को टच नहीं करेगा। फिर वहाँ से वापस थोड़ा अंदर जाके एक छोटा सा सर्कल बनाते हुए एक स्लांटिंग लाइन बनानी है। ये हो गया आपका व्यंजन क्ष, क्ष से क्षत्रिय। वापस एक बार लिखेंगे, पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, फिर दूसरी लाइन से शुरू करके कर्व बनाते हुए पहली लाइन को टच करके अंदर की तरफ से एक छोटा गोला, फिर वहाँ से पेंसिल उठाए बगैर एक स्मॉल सी, एक छोटा सा कर्व, और वो कर्व को ऊपर की तरफ से अंदर की तरफ एक गोला और फिर वो लाइन नीचे तक खींचनी है जो तीसरी लाइन को थोड़ा सा क्रॉस करेगी, परंतु ये रेड लाइन को टच नहीं करेगी। और sleeping line on the standing line, ये जो सीधी रेखा है उसके ऊपर हमको ये आड़ी रेखा बनानी है। मैंने आपको पहले भी बताया है, हिंदी में आपको जहाँ भी ये सर्कल दिखे वो सर्कल को ये वाली स्लीपिंग लाइन टच नहीं करेगी। हमने शलगम के श में भी वही ध्यान रखा था। एक बार ये दोनों लाइन में अच्छे से ट्रेसिंग प्रैक्टिस हो जाए फिर आप ये तीसरी लाइन में अपने आप लिखोगे। कैसे लिखोगे? पहली और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन, दूसरी लाइन से शुरू करके एक छोटा सा कर्व बनाते हुए पहली लाइन को टच करना है, फिर वहाँ से अंदर की तरफ जाते हुए एक गोला बनाना है जो कि दूसरी लाइन को टच करके थोड़ा सा नीचे जाएगा। फिर वहाँ से एक कर्व बनाना है, सी बनाना है, फिर वो सी अंदर की तरफ जाके छोटा सर्कल बना के तीसरी लाइन को क्रॉस करते हुए स्लांट जाएगा, टेढ़ा जाएगा। And sleeping line on the standing line. ये हो गया आपका व्यंजन क्ष। आपको ये दिखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, परंतु ये डिफिकल्ट नहीं है। आप ये पेज में प्रैक्टिस करोगे, ट्रेसिंग प्रैक्टिस करोगे, फिर अपने आप लिखोगे तो अच्छे से आ जाएगा।
पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, दूसरी लाइन से शुरू होके ऊपर तर की तरफ जाते हुए एक छोटा सा गोला बनाते हुए, फिर यहाँ से क्रॉस होके सी बना के, फिर अंदर की तरफ से circle and then slanting line, sleeping line on the first line. ये हो गया आपका व्यंजन क्ष। व्यंजन क्ष, क्ष से क्षत्रिय, क्ष से क्षण, क्ष से क्षितिज। आप जैसे व्यंजन क्ष लिखते हो, हर एक व्यंजन के बाद में आपको उससे शुरू होने वाले शब्द बोलने हैं। एक बार व्यंजन क्ष की राइटिंग प्रैक्टिस हो जाए, उसके बाद में हमने जो ऊष्म व्यंजन सीखे, जो कि है शलगम के श की लाइन, वो हम हिंदी की नोटबुक में लिखेंगे। हिंदी की नोटबुक में लेफ्ट साइड कॉर्नर में हम पहले आज का डेट लिखेंगे, eight dot ten dot twenty. जैसे कि मैंने बोला है, जब भी हम पूरी लाइन लिखते हैं, हम एक एक व्यंजन नहीं लिखते हैं, पूरी लाइन हम ऐसे साथ में लिखते हैं ताकि हमको हर एक व्यंजन याद रह जाए कि कौन से व्यंजन के बाद में कौन सा व्यंजन आता है। तो आप ही पहले शलगम का श लिखोगे, फिर षटकोण का श, सांप का स और फिर ह, फिर वापस लिखोगे शलगम का श। आपको ऐसे क्यों बोलना है शलगम का श? क्योंकि आपको याद रहे कि शलगम का श है, ये सर्कल वाला है, षटकोण का श जो प से बनता है, और ये सांप का स है। शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स, ह। उसके बाद में वापस यहाँ आप उसके साथ में उससे शुरू होने वाले शब्द भी बोल सकते हैं। जैसे आप यहाँ बोलते हो शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स, और यहाँ ह से हिरन भी बोल सकते हो।
मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन क्ष, उससे शुरू होने वाले शब्द और उसे लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।